हेलो गाइस, नमस्ते। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ मसाले वाले छोले की सब्जी। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले मैंने रात को छोले भिगो करके रख दिए थे। अब इस कुकर के अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करके मैंने काबुली चने को डाला और आधा चम्मच नमक ऐड किया है ताकि अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। दो तीन सीटी आने पर इसको आप अच्छे से बॉयल कर लीजिए। अगर आपको जल्दी चाहिए तो आप थोड़ा सा सोडा भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में मैंने आठ दस कलियाँ लहसुन की ली है और दो टमाटर लिए हैं। इसको अच्छा सा दरदरा मैं पीस कर रख लूँगी। उसके बाद में मैं दो प्याज कटिंग करके भी अलग साइड में रख ली है। उसके बाद गैस ऑन की, कढ़ाई में देखिए थोड़ा सा तेल डालना है, ज़्यादा तेल नहीं डालना। उसके बाद में आधा चम्मच मैंने हींग ऐड की है और एक चम्मच मैं इसके अंदर जीरा ऐड करूँगी। जो मैंने दो प्याज कटिंग करके रखी वो भी मैं इसके अंदर ऐड करूँगी और उसको अच्छे से मीडियम आंच में ही भूनूंगी, ज़्यादा नहीं भूनना है। प्याज और लहसुन का जो मैंने पेस्ट तैयार करा वो भी अब इसके अंदर ऐड कर दूँगी। थोड़ा सा हरा धनिया कटिंग करके रखा वो भी इसके अंदर ऐड कर दूँगी और अच्छे से मसालों को चलाते हुए इसमें आधा चम्मच मैंने हल्दी ऐड की है, आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च ऐड की है। उसके बाद में एक चम्मच मैंने सूखा हरा धनिया ऐड किया है और उसके बाद में आधा चम्मच मैंने सफ़ेद नमक ऐड किया है और लास्ट में आधा चम्मच मैं garam masala यूज़ करूँगी। देखिए ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। इस तरीके से मीडियम आंच में अच्छे से मसालों को पका लेना है। थोड़ा सा अच्छे से जब भुन जाए तो थोड़ा सा पानी ऐड करके मसालों को अच्छे से भुनने देना है। जब आपका masala ये तेल छोड़े तो समझो आपका masala तैयार है। बस इसके बाद में बॉयल किए हुए चने इसके अंदर आप डाल सकते हैं और उसके बाद में अच्छे से हिलाते चलाते इसको अच्छे से पकने दीजिए। पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे, बस आपकी ये मसाले वाली छोले तैयार हैं। उसके बाद में लास्ट में हरा धनिया जितना भी हो अपना भरपूर मात्रा में डालिए। बस आपकी ये रेसिपी तैयार है। आप चाहें तो लंच बॉक्स में भी अच्छे से ले जा सकते हैं। ज़्यादातर गीली सब्जी होने के कारण आप सोचते हैं कि कभी नहीं ले जा सकते, तो इस तरीके से बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं और बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली है। झटपट तैयार होने वाली, बस तीन सीटी में बॉयल कीजिए और झटपट ये तैयार कीजिए। देखिए कितनी टेस्टी सब्जी है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब जरूर।